बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि के जीवन का हाल और साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय जो आपके जीवन को सफल बनाए। लकी नंबर और लकी कलर के साथ साथ आपको बताएंगे पंचांग और दिन का हाल और राशिफल के अंदर आखिर में आपको बताएंगे कि ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर भगाए। इससे पहले कि हम राशिफल की शुरुआत करें, मैं आपसे ज़रूर कहूँगा कि Astro Tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो शेयर ज़रूर करें, पुण्य ज़रूर कमाएं। और ख़ास बात क्या, अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहते हैं तो सीधा आ जाइए हमारी वेबसाइट www.astrotak.com पर, सीधा मेरे प्रोफाइल पर आकर सर्विस सिलेक्ट करके वहीं से मुझे कॉल मिला लीजिए, मुझे कॉल का इंतज़ार रहेगा आपके। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे और राशिफल में सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। तो दिन है शुक्रवार का, तारीख है 27 अगस्त 2021, भाद्रपद कृष्ण पंचमी पर चंद्रा मेष राशि और अश्वनी नक्षत्र में रहेंगे। भाग्यांक रहेगा चार, शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ दिशा रहेगी नैऋत्य यानी कि साउथ वेस्ट। राहु काल रहेगा सुबह दस बजकर छियालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट तक। गंडमूल नक्षत्र रहेगा। सर्वार्थ सिद्धि जो योग रहेगा वो रहेगा सुबह पाँच बजकर सत्तावन मिनट से लेकर के रात को बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा शाम को चार अड़तीस से लेकर शाम को छः बजकर बीस मिनट तक। और विशेष क्या है, भाद्रपद महीने का नाग पंचम पर्व है और इसे रक्षा पंचमी या रेखा पंचमी भी कहते हैं। बहुत खास दिन है और साल में दो नाग पंचमी आती है, जिसमें से एक नाग पंचमी सावन की और दूसरी भाद्रपद की मानी जाती है। और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी नाग पंचम से ही संबंधित है। बहुत खास दिन बन गया है। संतान की रक्षा चाहते हैं आप, आप चाहते हैं कि आपका बच्चा स्वस्थ रहे, निरोगी रहे, आगे बढ़े, और ये खास दिन माना जाता है विशेष तौर से भाद्रपद की पंचमी, जिस दिन बच्चों की रक्षा की जाती है, इसे रक्षा पंचमी भी कहा जा, कहा जाता है। अगर आप अपने संतान की रक्षा चाहते हैं तो स्पेशल उपाय को राशिफल के आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और राशिफल में सबसे पहले बात करेंगे राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज की। मेष राशि वालों, सामाजिक वर्चस्व बढ़ाने की कोशिश कर सकते हैं आप। व्यवसाय में धन लाभ के योग नजर आते हैं, लोग सहयोग करेंगे आपको। कार्यक्षेत्र में बदलाव लाने की योजना बनाएंगे आप। प्रेमियों के बीच नज़दीकियां बढ़ सकती हैं। एक विशेष काम करें, सिक्के पर चंदन लगाकर तिजोरी में रखें। लकी नंबर चार रहेगा आपके लिए, लकी कलर रहेगा नीला आपके लिए।
बात करेंगे दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की। वृष राशि वालों सकारात्मकता से भरे रहेंगे, कोई शुभ समाचार आपको मिल सकता है। जीवन साथी पूरा सहयोग आपको कर सकता है, पारिवारिक स्थिति ठीक रह सकती है, कारोबारियों को मुनाफा होता हुआ दिखाई दे रहा है, आय के नए साधन भी आपको मिल सकते हैं। एक छोटा सा उपाय करें, गुलाबी स्केच पेन का उपयोग करें। लकी नंबर आपके लिए एक रहेगा, लकी कलर रहेगा लाल आपके लिए। बात करते हैं तीसरी राशि मिथुन यानी कि जेमिनाई की। मिथुन राशि वालों, मन में नए नए विचार आ सकते हैं आपके। दोस्तों की राय आपके लिए कारगर साबित हो सकती है। छात्रों को अच्छे मौके हाथ लगने के योग नजर आते हैं। धर्मस्थल की यात्रा के भी योग नजर आ रहे हैं। घरेलू सामान की खरीदारी भी कर पाएंगे आप। एक छोटा सा उपाय करें, दूध मलाई का सेवन कर लीजिए। देखिए कितना बढ़िया उपाय है। लकी नंबर आपके लिए नौ रहेगा, लकी कलर रहेगा नारंगी। बात करते हैं चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों, लोग व्यक्तित्व से आपके प्रभावित हो सकते हैं। भागीदारी में परेशानी आ सकती है, कामकाज में मन नहीं लग पाएगा। कड़ी मेहनत से ही कामकाज में सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है। घर परिवार में तनाव बढ़ सकता है। ऐसे में एक छोटा सा उपाय करें, पूजा घर में गुलाब के फूल चढ़ाएं, सब कुछ शुभ होगा। लकी नंबर छः रहेगा, लकी कलर रहेगा गुलाबी आपके लिए। बात करते हैं राशि नंबर पाँच सिंह यानी कि लियो के। सिंह राशि वालों, जीवन में उतार चढ़ाव बने रह सकते हैं। फैसलों के बीच असमंजस में रह सकते हैं। ऑफिस में स्थिति सामान्य रह सकती है। नई चुनौतियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। कड़ी मेहनत से ही अच्छे फल आपको प्राप्त हो सकते हैं। एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, किसी भी बुक या डायरी के बीच में गुलाब का फूल रख दीजिए। लकी नंबर आपके लिए पाँच रहेगा, लकी कलर रहेगा हरा आपके लिए। बात करेंगे छठी राशि कन्या यानी वर्गो की। कन्या राशि वालों, आमदनी में बढ़ोतरी के योग नजर आते हैं। व्यापार में फायदेमंद स्थिति रह सकती है। परेशानियों से छुटकारा आपको मिल सकता है। जीवन शैली में सुधार लाने की कोशिश कर सकते हैं। करियर में अच्छे मौके मिल सकते हैं आपको। परिजन सहयोग भी करेंगे। एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, किचन में शुद्ध घी का दीपक करें। लकी नंबर आपके लिए नौ रहेगा, लकी कलर रहेगा नारंगी आपके लिए। बात करते हैं सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की। तुला राशि वालों, कार्यक्षेत्र में बाधाएं आ सकती हैं। रिश्तों को संजोने की कोशिश कर सकते हैं आप। लेन देन में थोड़ा सा सावधान रहें, ये सलाह है मेरी तरफ से आपको। अपने जेवरात को भी संभाल करके रखें। जीवन साथी से बात करते समय सही शब्दों का चयन करें, उसका इस्तेमाल करें। एक विशेष उपाय करें, थोड़ा सा गुलाल जल प्रवाह कर दीजिए। लकी नंबर आपके लिए एक रहेगा, लकी कलर रहेगा लाल आपके लिए। बात करते हैं आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों, जीवन में तरक्की के कई अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। बड़े धन लाभ के योग नजर आते हैं। परिजनों के सहयोग से बड़ी कामयाबी आपको हासिल हो सकती है। घर में धार्मिक काम संपन्न भी हो सकते हैं। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, घर की दक्षिण पूर्व दिशा में झाड़ू लगाएं। लकी नंबर आपके लिए चार रहेगा, लकी कलर रहेगा नीला आपके लिए।
बात करते हैं नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की। धनु राशि वालों, ऑफिस से संबंधित काम समय पर पूरे हो सकते हैं। संतान पक्ष से कोई बड़ी खुशखबरी आपको मिल सकती है। गर्व से भरा अपने आप को आप महसूस कर सकते हैं। जीवन साथी कामकाज में हाथ बटा पाएगा आपका। दाम्पत्य में प्यार भी बढ़ सकता है। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, किसी कन्या को गुलाबी कपड़ा दान कर दीजिए। लकी नंबर आपके लिए सात रहेगा, लकी कलर रहेगा सिलेटी आपके लिए। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि केप्रिकॉन की। मकर राशि वालों, सेहत ठीक रह सकती है आपकी। धन लाभ के लिए मौके आप तलाशेंगे। कार्यक्षेत्र में सफलता के लिए कड़ी मेहनत भी करेंगे। रिश्तों में छुटपुट बातों को लेकर कड़वाहट ना लाएं, ये सलाह है आपके लिए। पारिवारिक विवाद से भी बचें। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, धार्मिक चित्र पर कमल गट्टे चढ़ाइए। लकी नंबर आपके लिए तीन रहेगा, लकी कलर रहेगा पीला आपके लिए। बात करते हैं ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों, सफलता के बेहतरीन अवसर आपको मिल सकते हैं। आर्थिक स्थिति बेहतर हो सकती है। प्रयासों से रुका हुआ पैसा आपको वापस मिल सकता है। जीवन साथी हर कदम पर आपका सहयोग दे सकता है। प्रेम जीवन में सुधार आने के भी योग दिखाई दे रहे हैं। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, बेडरूम में फिनाइल का पोछा लगाएं या लगवाएं। लकी नंबर आपके लिए तीन रहेगा, लकी कलर रहेगा पीला आपके लिए। बात करते हैं बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की। मीन राशि वालों, मेहनत रंग ला सकती है आपकी। कामों से दूसरों को प्रभावित करने में आप सफल रह सकते हैं। ऑफिस में माहौल शानदार बना रह सकता है। अध्यापकों को सफलता मिल सकती है। परिवार में सुख समृद्धि बनी रह सकती है। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, इच्छा अनुसार दूध दलिया खाएं। लकी नंबर आपके लिए सात रहेगा, लकी कलर रहेगा आपके लिए सिलेटी। तो दोस्तों, अब समय आज के स्पेशल उपाय का। वो स्पेशल उपाय जो आपके संतान को सुरक्षा दिलवाए, उसकी रक्षा करेगा। नाग पंचम का दिन है, रक्षा पंचमी का दिन है, बहुत विशेष दिन है, भाद्रपद कृष्ण पंचमी। तो क्या करना है आपको, पांच नींबू ले लेने हैं और उन पांचों नींबू पे एक एक लौंग यानी कि पांच लौंग भी लगा लेना है। अब इन पांचों नींबू को अपने दोनों हाथ में लेके बच्चे के सर से वारें पांच बार, और नींबू शिवालय में नाग देवता पर चढ़ाएं और एक विशेष मंत्र का जाप कर लें, ओम सर्पराजाय नमः। आश्वस्त कर रहा हूं आपको, संतान की रक्षा निश्चित होगी। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें Astro Tak. अपने मित्र कमल नंदलाल को इस उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि हमारा सभी का आने वाला जो कल है, जो भविष्य है, वो सुखम हो, सुंदर हो, स्वर्णिम हो। इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय, हर हर महादेव।